हेलो फ्रेंड्स, Isha kitchen में आपका एक बार फिर से स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम आपको गार्लिक ब्रेड बनाना बता रहे हैं। तो इसके लिए हमको गार्लिक ब्रेड के बनाने के लिए सबसे पहले हमको ईस्ट तैयार करनी होगी। तो हमको अगर आप ईस्ट तैयार नहीं करना चाहते तो आप डो में भी जब डो तैयार करते हैं तो उसमें भी हम ईस्ट डाल करके डो बना सकते हैं। तो इसके लिए हमको सबसे पहले गर्म पानी लेना है। गर्म मतलब गुनगुना पानी लेना है, बहुत खौलता हुआ पानी मत लीजिएगा, लोग गर्म पानी चाहिए। इसमें एक चम्मच चीनी डाल दीजिए और ये दो चम्मच हमने छोटी चम्मच ईस्ट ली है, ये ड्राई ईस्ट, इसको आप इसमें डालकर और 10 मिनट के लिए हमको ढककर इसको रख देना है किसी गर्म जगह पे। ये 10 मिनट में एक्टिवेट हो जाएगा। तो इसको हमको 10 मिनट रखने के बाद, और हम जैसे अभी बताया आपको कि वो आप चाहें तो आटे में ही चीनी और ईस्ट डालकर डो तैयार कर सकते हैं। तो इसको रख देते हैं 10 मिनट के लिए ढककर। तो फ्रेंड्स, 10 मिनट जब ढक के इसको रख देंगे, जब तक ये एक्टिवेट होगा तब तक डो तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हमको सबसे पहले एक कप मैदा लेना है। एक कप मैदा लेंगे। ये मैदा नॉर्मल आटे से भी आप बना सकते हैं, गेहूँ के आटे से भी आप बना सकते हैं। तो वो भी आप एक कप ले लीजिए। इसमें हमने थोड़ा सा नमक डाल दिया है। और ये है mix herbs, oregano, chilli flakes. ये जो आप अगर डालना चाहते हैं तो डालिए, एक एक चम्मच दोनों लिया है। ये चिली फ्लेक्स है, होममेड चिली फ्लेक्स है और ब्लैक पेपर है। अगर आप नहीं लेना चाहते ये सब चीज़ तो सिर्फ नमक डाल के भी डो तैयार कर सकते हैं। तो अब इसको हमको डो को तैयार कर लेना है। तो जैसे पिज़्ज़ा का डो हम कई वीडियो में डाल चुके हैं, बता चुके हैं आपको, जैसे पिज़्ज़ा का डो डाल बनाते हैं उसी तरह बनाते हैं। तो अब ये जो ईस्ट हमने तैयार की थी ये भी एक्टिवेट हो गई है, इसको हम इसमें डाल देंगे और इसका एक स्मूथ सा डो तैयार कर लेंगे। तो देखिए ये हो गया है। अब आपको क्या करना है, एक चम्मच तेल लेके इसके अंदर इसको मिक्स कर लेना अच्छे से। तो देखिए अगर ठंडी का मौसम है तो जल्दी डो डो राइज नहीं होता है। तो इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, अब आप पॉट में ऐसे पूरा ऑयल लगाकर और डो को रख दीजिए। तो आप किसी गर्म जगह पर रख दीजिए, कंबल या टॉवेल में लपेट के भगोने को और रख दीजिए, और माइक्रोवेव है उस पर उसके अंदर रख सकते हैं आप। तो इस तरह करके ये एक घंटे के लिए हमको इसको ढककर रखना है इस डो को। तो देखिए एक घंटा हो गया है, हमने डो को निकाल लिया है। अब हम गार्लिक ब्रेड बनाएंगे। तो इसको थोड़ा सा बस आपको एयर उसमें जो रहता है वो निकालना रहता है। बस आप सूखा आटा लीजिए, मैदा लीजिए और उसके दो पोर्शन करके जो डो जितना तैयार किया था एक कप के आटे में दो गार्लिक ब्रेड बनती है। तो अब इसको हमको बेल लेना है।
बेलने के बाद हमको इसकी फीलिंग तैयार करनी तो हमने, हम आपको बता दें, हम पनीर, मखनी पनीर फीलिंग्स लिए हैं, इसमें स्टफ़ करेंगे। तो सबसे पहले हमको करना है गार्लिक को खूब अच्छे से मैश कर लेना है, पेस्ट लेना है और बटर लेना है, इसमें धनिया डाला है, चिली फ्लेक्स है और ऑर्गेनो है, मिक्स हर्ब्स है। इन सबको मिला के गार्लिक बटर तैयार कर लिया है। तो इसकी एक एक पोर्शन गार्लिक बटर की आपको अप्लाई करनी है। तो ये गार्लिक बटर अप्लाई करने के बाद हम हमको मखनी सॉस लेना है। तो हमने मक, Paneer Makhani कैसे बनती है इसका भी वीडियो डाल रखा है, तो सॉस बनाना भी उसमें बताया है, ग्रेवी, तो इसको हमको इस पर अप्लाई करना है। हम लिंक दे देंगे, आप देख लीजिएगा। अब इस पर आपको अच्छे से मोज़रेला चीज़ डाल दीजिए। अगर आपके पास मोज़रेला नहीं है तो आप प्रोसेस चीज़ भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको हमको इसमें डाल देंगे। अब इसके ऊपर फिर से मोज़रेला चीज़ अच्छे से रखिएगा, क्योंकि चीज़ गार्लिक ब्रेड में चीज़ बहुत अच्छे से रहती है। तो अब इसके ऊपर हमको पनीर रखनी है, जो हमने ग्रेवी तैयार की थी, अब उसकी ये मखनी पनीर रखनी है। तो इसको एक लेयर रख देंगे इस तरह। तो फ्रेंड्स इसको बनाइएगा ज़रूर, बहुत ही डिलीशियस लगता है, बहुत ही टेस्टी रहता है। अभी तक आपने अगर नहीं बनाया है तो बनाइएगा ज़रूर। अब आपको साइड में बटर गार्लिक जो तैयार किए थे उसको एक बार जिस पोर्शन में हमने ग्रेवी नहीं रखी है उस पोर्शन को हमको बटर गार्लिक से कोट करना है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। जितना शेयर कर, करेंगे उतना ही लोग मेरा वीडियो देखेंगे। तो अब हमने उस पनीर के ऊपर मोज़रेला चीज़ रख दी है और इसको अच्छे से आप इसको दबा दीजिएगा, जिसमें ये बेक होते समय खुल ना जाए, इसलिए आपको बहुत अच्छे से प्रॉपर दबाना है। इसको ऐसे दबाने के बाद अब आपको क्या करना है, इसके बीच में कट लगाना है। तो इसके बीच में कट लगा दीजिए आप अच्छे से। बहुत डीपली कट नहीं लगाना, बस हल्का सा एक कट लगाना जिसमें कि बस थोड़ा सा ओपन हो जाए, जो एयर है वो वैसे फटे ना उसकी वजह से। तो इससे अंदर अच्छे से बेक हो जाएगा। तो और इसके ऊपर अब हमको यही गार्लिक बटर जो हमने रखा था उसी को हमको अप्लाई करना है। इससे गोल्डन ब्राउन कलर आता है। आप चाहें तो दूध और पानी, दूध और तेल कुछ भी लगा सकते हैं, दूध मिक्स करके, दूध में तेल मिक्स करके भी लगा सकते हैं। तो इस तरह हमको इसको करना। और अब हमको एक ट्रे आपको लेना है। अवन को हम पहले ही प्री हीट कर लेंगे 180 डिग्री पे। 10 मिनट प्री हीट हो गया है और अब 180 डिग्री पे ही 15 से 20 मिनट हमको इसको बेक करना है। तो ये हमने बटर से ग्रीस कर लिया था ट्रे को, जो ये प्लेट है। अब इसी तरह हम दूसरी भी बना लेंगे और बेक कर लेंगे। तो ये देखिए बन के तैयार है। और जब गर्म रहे तभी आपको बटर अप्लाई कर देना है इसके ऊपर, गार्लिक बटर, और आप इंजॉय कीजिए, कट करके अपना खाइए और इन्जॉय कीजिए। तो गरम गरम ही ये अच्छा लगेगा, इसलिए इसको ठंडा नहीं करिएगा। अभी बहुत गर्म है, फिर भी हम आपको दिखाते हैं प्लेटिंग करके।
तो देखिए, बन गई मिनटों में डोमिनोज स्टाइल में Paneer Makhani Garlic Bread. तो ये देखिए हम आपको कट करके दिखा रहे हैं, अभी बहुत गर्म है, फिर भी हम कट कर रहे हैं। और गर्म में आप टच मत करिए, चीज़ बहुत तेज़ चिपकती है, तो इसलिए संभाल के कट करिएगा। तो ये देखिए बन के तैयार है Paneer Makhani Garlic Bread. तो फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में फिर से हम आसान सी रेसिपी के साथ आपसे मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।